हेलो एक्टो आज वापस से आपके लिए लेकाया हुँ नए असा प्रोडेट टॉपिक्स है अच्छे तरह समझा लिजीगा और साथ में जीनोंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब निकिया हुआ है वो सब्सक्राइब भी कर लो ताके आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे तो दोस्तो यह project topics आप गोर से दिखीगा आपको इस project topics अंदर तक अब अगर देखते तो आपको इसमें सब समझ जाएगा चलो चलते हैं practical की ओर हालो दोस्तो मैं आज आपके लिए जो project topic लेया हूँ यह project topics है automatic garbage sorting system जी आदोस्तो यह जो project है यह project हम सच वारत के लिए भी यूज कर सकते एक्चुली जो भी हमारा सारा कच्रा होता है कुडा कच्रा में एक डब्बे में डाल देते हैं दोस्तों सो है जो कुडा कच्रा होता है एक साथ में एक गठा कच्रा जो आएगा वह इस कंवेर बेल्ट कर डाल दिया जाएगा कंवेर बेल्ट के उपर कच्रा डाल दे जाने के बाद में उसका sorting किया जाएगा जो भी हमारा मेटल इस sensor के सामने से गुज़रेगा तो यह मेटल डिटेक्टर हो साटमेटिकली डिट कंटेनर्स में धक्याट कर डिया जाएगा तो यहापे जो हमें जो मेरा गला गत्तिविड कर रहेगा तो इस से में इसोप अब बेल्बाबाब्या माल जमा हो जाएगा य ess यह फ sinners प्लास्टिक या अनंडर कोई भी सुखाह कशाहिगा होग इसको भी यहपी ना मेटल संस को डिटेक्ट होगा और ही हमारे महश्च अन्र्ख गर ऑगा ऑट्वेट केल यहांट में यहांटर संपलाई यूज्ञेट आ ज्याएगे इस तरीकेसे यह आमारे के 230 होल्ट AC का सप्लाई देता हूँ तो आटमेटिकली यह जो SMPS है यह SMPS बेस्ट सिस्टेम्स मेरे इस आडीनो बोर्ड को 12 होल्ड देना शुरू कर देगे वो जो 12 होल्ड है वो 12 होल्ड इस SMPS से डायरेक आडीनो बोर्ड को मिल जाएगा आडीनो बोर्ड में छुपा हुआ एक ग्याप जो 780 पाइसी है इसको इन बिल अधिकली 7 नमबर के पिन को और 8 नमबर के पिन को ग्रॉल देखते रहेगा तो यह जो जो अग्रेन बोर्ड करिस्टल दो यह उसको 16 मेट का का फ्रिक्वेंसी प्रोवाइड करते रहेगा और अटमेटिकली यह मेरा आइडिनो माइक्रो कॉंट्रॉलर्स काम करने के लिए अबल टू रहेगा इसमें दिए होए बी सी डी पोर्ट जो है तो बी पोर्ट से आप कोई डीटल सेंसर इसको लगा सकते है डीटल से आने वाला samekeeper कशनता अंडूर्स सिंगनल दे दिया है शाथ में से सब्सक्राइब करवा रहा है जो की मेरे मोटर्स को कंड्रोल कर ocean in Korea अबर zost un273 नाम का इसी दूल rinse मोटर्स के लिए यह पलांचर मोटर्स अिक्येट होते रहेगें सेंसर के सबसे यह बैसें सेंसर एक्चुली प्रॉक्जमेटी स्विची से बोला आता है यह प्रॉक्जमेटी स्विच निया रावर पास से लेकर हमारे 30 होल टक काम करते हैं जो पास से लेकर 30 होल का कोभी सिगनल से हम यहां पर बेश सकते हैं तो इसे विची सी और ग्राउन देना होता है तो इसे विची सी और ग्राउन का सिगनल मैंने यहां पर मेरे ब्र पर ले लिया है तो इस वसाब से इसको सारे मिल जाने के बाद में अटमेटिकल यह काम करने शूरू कर दी गा तो में आपको इसका सारा टेक्निकल डिटल बता दिया है दोस्तों इसके चलाने के लिए अमने डीसी गेर मोटर यूज किया तो चलो चलते हैं डिमाटेशन की ओर तो दोस्तों अब हम इसको पाउर सप्लाई देने के लिए पहले में यहाप पर एसी में मेरा पिंद लगा देता हूँ अब इसका पाउर सप्लाई शूरू हो चुका है सब्सक्राइब का मोटर्स घुम रहा है और हमारा जो कंवेर बेल से इस पर गुमते रहेगा और जैसे में इसके उपर अगर मेटल देता हूँ तो मेटल से इसको पर रूप जाएगा और यह जो एक है उसको मॉस्चर के लिए उदर धकेल देगा मॉस्चर वाला प्लंजर भी काम करवा रहा है अभी वापस से बेल चुरू हो जाएगा और उसके उपर से अगर यह मेरा गुजरता है तो यह चीज कई पर भी नहीं रुखेगी यह डायरेक्ली इदर गिर जाएगी हमारे तिस्ते कंटेजर में तो इस तरीके से इसमें हमने यहापे जो भी आएगा तो आपको अच्छा लागा होगा तो दोस्तो इस तरीके से हमने प्रोजेक्ट टॉपिस कंपीट कर लिया है ऐसे प्रोजेक्ट टॉपिक देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सब्स्राइब करें और गंटी गंटी का बटन दबाना मत बुले ताकि आपको नोटिफिके मिलते रहेगे बाबाए दोस्तो